वाट इसब आप सब लोग आप सब बढ़िया हो गयर तो जल्दी से अपने स्टार्ट कर लेते हैं बर्लेंस ट्रेडिंग कोर्स को बर्लेंस बेसिक ट्रेडिंग कोर्स को या फिर आप जो इसे बोल लो तो अपना जो पहला टॉपिक है मैं आप लोगों को बता देता हूँ मैं आप लोगों को पहली चीज बता देता हूँ ये दो मोट्स में होंगे मतलब मैं पहले आपको हर चीज को ऑन बोर्ट समझाऊँगा तर उसके बाद हर चीज को ऑन चार्ट समझाऊँगा मतलब एक ही चीज के दो वीडियोस होंगे मतलब आप लोगों को पहले वो चीज on board समझाई जाएगी then उसके बाद वो चीज on chart समझाई जाएगी जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आय सके तो मैं आपको कहां से क्या समझाने वाला हूँ दूसरी चीज यहां देखो जिस टेक एन एकजामपल कि जहां से एक अपन जिससे start करते हैं अपनी journey पढ़ाई के लिए कहां से start करते हैं kindergarten से start करते हैं from KG1, KG2 to class 12 अपने स्कूल अपने को पूरी basics knowledge दे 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 थी यह सब चीज की तो मैं वहां से ले करके वो एक ही चीज है कि जो freshers होते हैं जिनको बिल्कुल भी knowledge नहीं है about trading जैसे मिरे को in the beginning मिरे को बहुत भटकना पड़ा था पूरे internet में मिरे को यह सब चीजे कहीं नहीं मिले थी बहुत जगा हाथ पर मारा देन जाकर मतलब 2D-4D knowledge मिले थी जो भी है आज यहां है तो मैं आप लोगों को सब चीज combined सब चीज A to Z यहां इस platform पर provide करा दूँगा YouTube के बाद आपको टेलिग्राम पर भी यह मिल जाएंगे जहां आप इससे download करके जब मन चाहे तब देख सकते हो तो the aim is कि मैं आप लोगों को सब चीज बता दूँगा मैं आप लोगों को एक बोलते हैं न जैसे मतलब जिनको बिल्कुल भी knowledge नहीं है वहां से उठा करके आपको उस stage तक ले जाऊँगा जहां आप at least खुद से trade कर पाए आपने आज सक calls copy ही किया होगा आप calls copy करना जानते होंगे आप जानते होंगे कैसे इस trade को लेना इतना ही जानते होगे न बट नहीं मेरा aim कुछ और है मेरा aim यह है कि आप लोगों को सिखाना है कि कैसे trade करते हैं कोई भी advisor आपके साथ lifetime नहीं रह सकता है lifetime नहीं रह सकता है कोई भी mentor आपके साथ lifetime नहीं रह सकता है lifetime calls ले करके किसी के भरोसे रह करके अपनी journey नहीं बनाव सकते हो trading में तो मेरे को ये चीज़ को हटा के आप लोगों को completely एक ऐसी जगा पर लेकर जा रहा है कि हाँ मैं खुद से trade कर पाऊं आप खुद से trade कर पाऊं that's all यही है तो मेरे साब से इसमें कुछ 15-17 topics रहेंगे जहां से मैं आप लोगों को start करूँगा and then उसके बाद जो अपने पहले तीन topics होने वाले हैं मैं बता देता हूँ मतलब जो पहले ही वीडियो में ये तीन topics cover कर रहा दूँगा मैं तो पहले तीन topics का मैं नाम बता देता हूँ what are charts? charts क्या होते हैं? what is time frame? time frame क्या होती है? what are candlesticks? candlesticks क्या होती है? okay I know आप लोगों ने यह सब को YouTube पे देखा होगा but I don't think so कि किसी ने उस तरीके से बताया होगा उनको already इतना तो पता होगा इतना तो सब को पता होगा नहीं यार नहीं पता होता है न लोगों को ठीक है? सब को इतनी knowledge नहीं होती है charts की मेरे को भी नहीं थी कभी तो मैं समझ नहीं बाता था यह सब चीज़ों को तो मैं आपको वहां से completely from the very beginning सब कुछ समझा दोंगा that's all कि आप एक खुद एक trader बन पाएं आप एक अपनी खुद की जरनी बना पाएं trading पे that's all तो यह था intro अपना कि मैं कहां से क्या तक समझा नहीं वाला हूँ एक पर लिग भी देता हूँ जिससे आप लोगों को समझा समझ में आए ठीक है from very basic okay from the very very basic ठीक है from the very basic अपन समझने वाले हैं और कहां तक समझने वाले हैं okay kindergarten to advance बोल सकते आप इसको ठीक है तो मैं यही बोलूँगा कि मैं अपना 100% ट्राइ दूँगा आप भी अपना 100% दो इसको समझने में okay जिससे की हर सीच clarify हो पाए okay तो that's all everyone start करते हैं अपन अपनी पर्लिंश टेटिंग कोर्स को आसे ठीक है and मैं ट्राइ करूँगा हर Saturday Sunday तो से तीन टॉपिक जाल पाम आप लोगो के लिए तो that's it thank you so much everyone